Bigg Boss OTT two winner और यूट्यूबर Elvish यादव खूब सुर्खियों में छाए हुए हैं। पहले उनका यूट्यूबर सागर ठाकुर उर्फ मैक्सटर्न के साथ झगड़े का वीडियो खूब वायरल हुआ था। हालांकि बाद में दोनों की सुलह भी हो गई, लेकिन इसके बाद एल्विश एक और मुश्किल में फंस गए। दरअसल सांपों के जहर सप्लाई मामले में वे सलाखों के पीछे भी पहुंच गए थे। हालांकि इस मामले में एल्विश को जमानत मिल गई है। वहीं जेल से बाहर आने के बाद यूट्यूबर ने मुंबई में सिद्धिविनायक मंदिर में माथा टेका, जिसकी तस्वीर भी उन्होंने सोशल मीडिया पर शेयर की है। एल्विश ने बुधवार को अपने इंस्टा स्टोरी पर मुंबई के सिद्धिविनायक में दर्शन करने की एक तस्वीर शेयर की थी। फोटो में एल्विश अपने दोस्तों के साथ मंदिर के अंदर बप्पा की शरण में नजर आ रहे हैं। तस्वीर में एल्विश व्हाइट कलर की टी शर्ट और ब्लैक जीन्स में नजर आ रहे हैं। उन्होंने लाल रंग का वस्त्र भी लिया हुआ था। एल्विश के हाथों में नारियल भी दिख रहा है। एल्विश की ये तस्वीर सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रही है। वहीं जेल से बाहर आने के बाद एल्विश ने अपने पूरे परिवार संग भी एक तस्वीर अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर शेयर की थी। फोटो में यूट्यूबर अपने दादा दादी, मम्मी पापा और बहन जीजू के साथ नजर आ रहे थे। वहीं इस फोटो को शेयर करते हुए एल्विश ने कैप्शन में लिखा था, माई बैकबोन। बता दें कि Bigg Boss O T T two winner को इस महीने की शुरुआत में सांपों के जहर सप्लाई मामले में नोएडा पुलिस ने गिरफ्तार किया था। उनके खिलाफ मानव वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के प्रावधान और भारतीय दंड संहिता की धारा 120 बी के तहत आपराधिक साजिश के तहत दर्ज किया गया था। हालांकि एक हफ्ते बाद पचास हजार के जमानत बॉन्ड पर यादव को जमानत मिल गई थी। इस स्टोरी पर आपका क्या कहना है, कमेंट कर हमें जरूर बताएं। बॉलीवुड और एंटरटेनमेंट की खबरों के लिए देखते रहिए ABV एंटरटेनमेंट।